हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हम फिर एक नई रेसिपी के साथ हाजिर हैं। तो यहाँ पे मैं आज क्या बनाने वाली हूँ और ये क्या चीज़ हमने बनाया है सब इस वीडियो में आपको हम दिखाने वाले हैं। तो पूरी वीडियो देखिए, आप लोग को समझ में आएगा। और अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है मछली का अंडा। जी हाँ, ये है मछली का अंडा। मैंने इसको क्या किया है, धो करके अच्छी तरह से ले लिया है। ये देखिए, अब हम चलिए इसको बनाने की तैयारी करते हैं। तो सबसे पहले हमने इसमें लिया है, ये देखिए, कुछ मसाले। ये हम हरे मसाले बस लिए हैं। तो यहाँ पे मेरी ताज़ी हरी धनिया नहीं है, ये मिर्ची मैंने लिया है और लहसुन और हरी धनिया है और ये मैं इसमें नमक ले ली हूँ। इतने मसाले हमने ले लिए। अगर आपको गरम मसाले का भी यूज़ करना है तो आप कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने ले लिया है मिक्सी का जार। अब ये सारे मसाले इसमें हम डाल देंगे और डाल के इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी और डाल करके इसको हम अच्छी तरह से एक पेस्ट बनाएंगे। तो चलिए इसको हम पीस करके ले लेते हैं और फिर इसके आगे की तैयारी हम करते हैं। तो ये हमारा देखिए हो गया पीस करके, हमने इसको पीस करके ले लिया है। बिल्कुल ऐसे ही पीस करके लेना है और आप यहाँ पे मिर्ची का थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल कीजिए। तो अब हमने रख लिया है कढ़ाई, इसमें डाल दिया है तेल और इसको हमने हल्का सा गर्म होने दिया है। अब इसमें हम जो मछली के अंडे हैं इसमें डाल देंगे। ये देखिए, तो आज मैं ग्रेवी वाला नहीं बना रही हूँ, बस ऐसे ही इसकी हम भुर्जी बना रहे हैं। तो इसके लिए ये देखिए, तो इसको डाल दिए हम और इसको हल्का सा हम ऐसे छोड़ देंगे भुनने के लिए। और फिर इसके बाद जो चटनी हमने बनाया है इसके ऊपर से हम डाल देंगे। ये देखिए, ये बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत चटपटी सी बनती है। आप इसमें हल्दी, मसाला, मिर्ची पाउडर ये सब का भी इस्तेमाल कर सकते हो, पर मैं यहाँ पे वो वाला नहीं बना रही हूँ। बस मैं इसमें हरे मसाले का यूज़ कर रही हूँ। और ये देखिए नीचे से भुनने लगा है और ये जब भुन जाता है तो एकदम सफ़ेद होने लगता है इसका अंडा। तो बिल्कुल वैसे ही हमें इसको पकाना है। तो स्टार्टिंग में इसको हम जब पकाएंगे तो ये थोड़ा पानी छोड़ेगा, तो हमको इसमें पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बस उतनी चटनी हमें डाल करके इसमें छोड़ देना है। अब चलिए इसको हम ढक देते हैं और ढक करके इसको हम पकाते हैं। तो यहाँ पे मैंने ढक दिया और अब चेक करते हैं। तो ये देखिए इसमें पानी छोड़ दिया है, आप लोग को साइड साइड से दिख रहा है। और इसको अब हम क्या करेंगे, ऐसे ही चला चला करके पकाएंगे और फिर से इसको हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे ताकि अच्छे से ये अंदर तक पक जाए। ढक के हम पकाएंगे तो अंदर तक उसका जो अंडा रहता है वो पक जाता है। तो ये देखिए फिर से हमने इसको चेक किया, इसमें का पानी देखिए ख़त्म हो गया इतना। और हम फिर ऐसे ही मिक्स करेंगे और इसको फिर से हम ढक करके पका लेंगे। हमें इतना पकाना है इसको कि हल्का सा इसका कलर ब्राउन होने लगे, उतना हमें पकाना है। तो चलिए ये देखिए इसमें का सारा पानी ख़त्म हो गया है। अब हम इसको फिर से पका के दिखाते हैं। ये देखिए अब हल्का हल्का इसके ऊपर से ये लाल होने लगा है, इसका कलर चेंज होने लगा है। ये देखिए हल्का हल्का इसमें, तो ऐसे ही बिल्कुल हमें पका करके ले लेना है। तो हम बस एक से दो मिनट और इसको पकाएंगे। अब इसको हम ढकेंगे नहीं, बिना ढके ही इसको हम चलाते हुए पकाएंगे। और पकाने के बाद ये देखिए इसका कलर भी चेंज हो चुका है। तो ये हमारा बन के रेडी है। अब चलिए हम सर्व करते हैं। आप चाहो तो इसमें धनिया भी ऊपर से छिड़क सकते हो, पर मैंने यहाँ ऊपर से नहीं छिड़का है धनिया। ये देखिए, और ये हमारे अंडे की भुजिया बन करके तैयार है। तो ये एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करना। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। और ये देखिए ये बहुत ही चटपटी सी रेसिपी बन करके तैयार है, अंडा भुर्जी ये मछली की। और पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। Tata, bye bye.